Dosto ish video maine मैं आपको बताने वाला हूँ कि अपने Computer या Laptop में user account kaise create kare. तो इस वीडियो को एंड तक देखते रहिए, मैं आपको स्टेप बाय स्टेप सारी चीज़ें बताऊंगा। लेकिन उससे पहले मैं आपको बता देता हूं कि user account होता क्या है, इसके क्या फ़ायदे हैं। तो दोस्तों मान लीजिए आपका कोई Computer है और उसको यूज़ करने वाले दो या तीन लोग हैं। मान लीजिए तीन लोग उसको यूज़ करते हैं, लेकिन हर कोई उसको अलग-अलग तरीके से यूज़ कर रहा है, उसमें अलग-अलग पासवर्ड डाल रहा है या हर कोई अलग-अलग सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करना चाहता है। तो जब एक से ज़्यादा लोग आपके Computer या Laptop को यूज़ करें तो उसको आप अलग-अलग भागों में बांट सकते हैं। मान लीजिए एक बंदा अपने user account में कोई और पासवर्ड डालना चाहता है, कोई सॉफ्टवेयर डाउनलोड करना चाहता है, दूसरा बंदा चाहता है कि मैं कोई और सॉफ्टवेयर डाउनलोड करूं, कुछ अलग प्रकार का मैं वहां पर वॉलपेपर लगाऊं। तो इस प्रकार से आप दो तीन भागों में बांट सकते हैं, जिससे सभी लोग अलग-अलग प्रकार से आपके Computer को यूज़ कर पाएंगे। एक ही Computer को आप तीन चार भागों में, पाँच भागों में बांट सकते हैं। जितने user account आप create करेंगे उतना भागों में आपका Computer या Laptop बंट जाएगा। अब एक में आप कोई और पासवर्ड डाल सकते हैं, कोई और सॉफ्टवेयर इंस्टॉल कर सकते हैं, दूसरा चाहे तो उसमें अलग वॉलपेपर या उसमें अलग पासवर्ड लगा सकता है, अलग सॉफ्टवेयर इंस्टॉल कर सकता है। तो बेसिकली इसका काम यही होता है कि ये आपके Computer या Laptop को कई भागों में बांट देता है। जितने user account create करेंगे उतने ही भागों में आपका Laptop बंट जाएगा या Computer बंट जाएगा और उसको अलग-अलग प्रकार से लोग यूज़ कर पाएंगे। ओके, अगर मान लीजिए आपका कोई प्राइवेट चीज़ है, कोई इंपॉर्टेंट चीज़ है, आप चाहते हैं कि कोई उसको एक्सेस ना करे और वो मेरे Computer को यूज़ भी कर ले, तो आप अपना अलग user account बना सकते हैं। और अगर दूसरा कोई उसको चलाता है तो आप उसके लिए अलग user account बना सकते हैं ताकि उसको एकदम नया चीज़ें मिले, उसमें वो अपने हिसाब से काम करे। ओके, तो I hope कि आपको समझ में आया होगा, मैंने बहुत ही आसानी से समझाने की कोशिश की है। अब चलिए देखते हैं कि user account create कैसे करना है। तो user account create करने के लिए आपको जाना है कंट्रोल पैनल में। कंट्रोल पैनल में जाने के लिए यहाँ पर आपको विंडोज़ के आइकन पर क्लिक करना है। यहाँ पर आपको कंट्रोल पैनल मिल जाएगा कहीं ना कहीं। अगर यहाँ पर नहीं मिल रहा है तो यहाँ सर्च बार दिया होता है, इस पर क्लिक कीजिए और यहाँ पर सर्च कर लीजिए कंट्रोल पैनल। यहाँ कंट्रोल पैनल आ गया, इस पर क्लिक करके इसको ओपन कर लीजिए। कंट्रोल पैनल में आने के बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा यूज़र अकाउंट्स का, इस पर आपको क्लिक करना है। User account पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर फिर से user account आएगा। उसके नीचे देखिए आपको एक ऑप्शन मिलेगा चेंज अकाउंट टाइप, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपका जो लोकल user account होगा वो आ जाएगा। एक लोकल user account पहले से ही बना होता है। तो अगर आप एक नया user account create करना चाहते हैं तो यहाँ देखिए नीचे आपको एक ऑप्शन मिलेगा add a new user in PC settings, इस पर आप क्लिक कीजिए। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देखिए एक पेज ओपन होकर आ जाएगा। अब यहाँ पर एक ऑप्शन है add someone else to this PC, यहाँ पर देखिए इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर अभी ये लोडिंग ले रहा है। अब देखिए यहाँ पर आपसे पूछेगा यूज़र नेम, तो यहाँ पर आपको नया यूज़र नेम डाल देना है जो भी आप user account बना रहे हैं। तो यहाँ पर मैं डाल देता हूँ शिवम। ओके, अगर आप चाहें तो इसमें पासवर्ड भी एंटर कर सकते हैं। इसके बाद आपको नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है।
जैसे आप नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपका user account create हो जाएगा। यहाँ देखिए user account create हो गया है। चलिए यहाँ से मैं फिर से कंट्रोल पैनल में आ जाता हूँ। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर दो user account आ रहा है। पहला है लोकल वाला, दूसरा है शिवम, जो मैंने अभी अभी क्रिएट किया है। तो इस प्रकार से आप एक से अधिक user account create कर सकते हैं अपने Computer या Laptop में। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो, वीडियो हेल्पफुल लगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और अगर आपका कोई भी क्वेश्चन है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर से पूछ लीजिएगा।